नमस्कार दोस्तों, gsrecipe के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम राष्ट्रपति के भाग तीन के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके जो पार्ट वन और पार्ट टू है वो अपलोड किया जा चुका है, आप उसको भी जाके देख सकते हैं। अगर इस वीडियो की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम लिंक पर जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि श्रीमती प्रतिभा पाटिल जी, पाटिल जी का भारतीय गणतंत्र के राष्ट्रपति के रूप में क्रम जो है वो कौन सा है? तो जो ये राष्ट्रपति बनी थी वो कौन से क्रम की थी? तो ये बारहवीं राष्ट्रपति बनी थी। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब है। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति जो है वो श्रीमती प्रतिभा पाटिल जी थी। ये बारहवीं राष्ट्रपति थी। ये 25 जुलाई से लेके 25 जुलाई 2007 से लेके 25 जुलाई 2012 तक राष्ट्रपति रही हैं। वर्तमान में श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति के रूप में 25 जुलाई, 25 जुलाई 2022 से जो है वो कार्यरत है। तो इसको याद रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है? वह था option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि 1975 में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के समय भारत के राष्ट्रपति जो थे वो कौन थे? तो उस समय जो भारत के राष्ट्रपति थे वो कौन थे? वो थे Fakhruddin Ali Ahmed. Option number C जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। भारत में वर्ष 1975 से लेके 1977 के बीच तत्कालीन प्रधानमंत्री जो थी वो इंदिरा गांधी जी थी। इनके काल में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई थी और उस समय जो राष्ट्रपति थे वो फखरुद्दीन अली अहमद जी थे, जो कि 24 अगस्त, 24 अगस्त 1974 से लेके 11 फरवरी 1977 तक राष्ट्रपति रहे थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो क्या है? वह है option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन कथन और कारण वाला है, आपको बताना है। कथन बोल रहा है कि राष्ट्रपति और राज्यपालों पर उनके किसी भी कार्य के लिए न्यायालय में मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। क्या ये बात सही है? हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। और कारण दे रहा है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है और राज्यपालों को असंवैधानिक कृत्यों के करने पर पदच्युत किया जा सकता है। क्या ये बात सही है? ये बात सही है बिल्कुल, लेकिन इसका ये सही एक्सप्लेनेशन जो है वो नहीं करता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number B is the right answer. दोनों कथन सही हैं, परंतु जो आर है वो ए का व्याख्या नहीं करता है। अब इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए कि संविधान का जो आर्टिकल नंबर, आर्टिकल यानी कि अनुच्छेद नंबर 361 का सब क्लॉज 2 है, उसके अनुसार राष्ट्रपति और राज्यपाल पर उनके कार्यकाल के दौरान किसी भी कार्य के लिए न्यायाल-, न्यायालयी कार्यवाही जो है वो नहीं की जा सकती और राष्ट्रपति पर संविधान के अतिक्रमण के आधार पर महाभियोग जो है वो चलाया जा सकता है और राज्यपालों को असंवैधानिक कृत्यों के करने पर पदच्युत भी जो है वह किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वह क्या है? वह है option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि जब राष्ट्रपति मृत्यु, त्यागपत्र, मृत्यु, त्यागपत्र या, या पदच्युत या अन्य कारणों से अपने कर्तव्यों को नहीं निभा सकता है तो उपराष्ट्रपति कितने समय तक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है? यानी कि अगर President की जो चेयर है वो वैकेंट है तो जो वाइस President हैं वो केवल और केवल छः महीने तक उस पद पर रह सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number D is the right answer. राष्ट्रपति के पद खाली रहने पर जो उपराष्ट्रपति है वो राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है और उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने की जो अधिकतम अवधि है वो छः माह की है। इस दौरान राष्ट्रपति का चुनाव करा लेना अनिवार्य होता है। इस समय उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के संपूर्ण अधिकारों एवं कर्तव्यों का जो है वह प्रयोग कर सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है? वह है option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि यदि bharat के राष्ट्रपति के त्यागपत्र देने के समय या मृत्यु हो जाने के समय उपराष्ट्रपति का पद भी खाली हो तो राष्ट्रपति का कार्यभार जो है वो कौन संभालेगा? तो उस समय भी राष्ट्रपति का जो कार्यभार है वह कौन संभालेगा? वो bharat के मुख्य न्यायाधीश चीफ जस्टिस ऑफ india ही संभालेंगे। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही जवाब है। देखिए कितनी बार ये वाला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है। अब इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। जो संविधान है, संविधान का अनुच्छेद सत्तर, इसमें प्राप्त शक्तियों का उपयोग करके संसद द्वारा, किसके द्वारा? संसद द्वारा राष्ट्रपति अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर पारित किया गया। इस अधिनियम की धारा तीन के सब क्लॉज एक के अनुसार यदि मृत्यु, त्यागपत्र अथवा हटाए जाने की स्थिति में राष्ट्रपति का पद रिक्त हो तथा उपराष्ट्रपति भी उपलब्ध नहीं है तो उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या उसके भी उपस्थित न होने पर उसी न्यायालय के वरिष्ठतम यानी कि जो सबसे एजेंट न्यायाधीश होंगे जो उस समय उपलब्ध हों, राष्ट्रपति के कृत्यों का संपादन जो है वो करेगा। ऐसी स्थिति एक बार बनी थी जब राष्ट्रपति जाकिर हुसैन जी की मृत्यु के बाद वीवी गिरी जी जो थे वो बतौर राष्ट्रपति कार्य करने लगे थे तथा जब वीवी गिरी जी राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार बने तब मुख्य न्यायाधीश एम हिदायतुल्ला जी बतौर कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में भी इन्होंने कार्य किया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह क्या था? वह था option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि मंत्रिपरिषद राष्ट्रपति को उसके कार्यों में मंत्रणा एवं सहायता देने के लिए, देने के लिए है, परंतु, परंतु क्या? परंतु राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह को उसके पुनर्विचार के लिए लौटा भी सकता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अब कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए कि अनुच्छेद नंबर जो चौहत्तर है उसके सब क्लॉज एक में उल्लेखित किया गया है कि राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी जिसका प्रधान जो होगा वो प्रधानमंत्री होगा। कौन होगा? प्रधानमंत्री होगा। और राष्ट्रपति अपने कृत्यों का प्रयोग करने में ऐसी सलाह के अनुसार कार्य करेगा। और अनुच्छेद नंबर चौहत्तर के सब क्लॉज एक के परंतु यह जो है चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा जोड़ा गया था। इसमें उपबंधित किया गया है कि राष्ट्रपति जो है वो मंत्री मंत्रिपरिषद से ऐसी सलाह पर साधारणतया या अन्यथा पुनर्विचार करने की उपेक्षा कर सकेगा और राष्ट्रपति ऐसे पुनर्विचार के पश्चात दी गई सलाह के अनुसार जो है वो कार्य करेगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह क्या था? वह था option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत के राष्ट्रपति की क्षमादान देने की शक्ति के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन जो है वो सही नहीं है, आपको बताना है। पहला है कि राष्ट्रपति को क्षमादान देने की शक्ति है जब दंड अथवा दंडादेश एक सेना न्यायालय द्वारा दिया गया हो। क्या ये बात सही है? हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा कथन है कि राष्ट्रपति जो है उन सभी मामलों में क्षमादान दे सकते हैं जिसमें दंडादेश एक मृत्यु दंडादेश हो। बिल्कुल ये भी बात सही है। तीसरा कथन है कि दया याचिका पर राष्ट्रपति के निर्णय के संबंध में न्यायालय की न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति बहुत सीमित है। क्या ये बात सही है? हाँ, ये भी बात बिल्कुल सही है। और लास्ट है कि राष्ट्रपति द्वारा क्षमादान देने की शक्ति ऐसी शक्ति है जिसे प्रभुता संपन्न अपने स्वयं के न्यायिक आदेश के विरुद्ध कभी भी प्रयोग नहीं लाए लिया जाता है। क्या ये बात सही है? नहीं, ये बात जो है वो गलत है और क्वेश्चन के हिसाब से ये बात जो है बिल्कुल सही हो जाएगी। अब इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए कि संविधान का जो अनुच्छेद नंबर बहत्तर है उसमें राष्ट्रपति को उन शक्तियों को क्षमा करने की शक्ति प्रदान की गई है जो निम्नलिखित मामलों में किसी अपराध के लिए दोषी करार दिए गए हैं। पहला है उसमें कि संघीय विधि विधि के विरुद्ध किसी अपराध में दिए गए दंड के हिसाब से, दूसरे नंबर पे सैन्य अदालत द्वारा दिए गए दंड में, और तीसरे नंबर पे यदि दंड का स्वरूप मृत्युदंड है। राष्ट्रपति की इस शक्ति पर कोई भी न्यायिक समीक्षा नहीं की जा सकती सिवाय जहां राष्ट्रपति का निर्णय स्वेच्छाचारी, विवेक हर, विवेक रहित, दुर्भावनापूर्ण अथवा भेदभावपूर्ण हो। क्षमादान की ऐसी सब क्षमादान की ये जो शक्ति है ये एक ऐसी शक्ति है जिसे संप्रभु अपने स्वयं के न्यायिक आदेश के विरुद्ध जो है वो प्रयोग करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वह क्या था? वह था option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि राष्ट्रपति की क्षमा आदि की शक्ति जो है ये क्या है? यह एक न्यायिक शक्ति है, यानी कि जुडिशियल पावर है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। संविधान के अनुच्छेद नंबर बहत्तर में राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति एक न्यायिक शक्ति है, यह बताया गया है। और अनुच्छेद नंबर बहत्तर के सब क्लॉज एक के अनुसार राष्ट्रपति को किसी अपराध के लिए सिद्ध दोष ठहराए गए किसी व्यक्ति के दंड को क्षमा, उसका प्रविलंबन, विराम या परिहार करने की अथवा दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण की शक्ति जो है वो प्राप्त होगी। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो क्या है? वह है option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि राष्ट्रपति की क्षमा प्रदान करने की शक्ति में क्या सम्मिलित नहीं है, आपको बताना है क्या सम्मिलित नहीं है। ठीक है, चलिए देखते हैं। क्षमा करने की शक्ति बिल्कुल ये बिल्कुल सही है। लघुकरण यानी कि कम्यूटेशन ये भी बिल्कुल सही है। रिमिशन परिहार ये भी बिल्कुल सही है, ये भी शक्ति है। रेस्पाइट ये भी शक्ति है राष्ट्रपति के पास। रिप्राइव यानी कि प्रविलंबन ये भी बात बिल्कुल सही है। डिटेंशन रोक लगा सकता है, तो ये बात जो है बिल्कुल गलत है। और निरंतरता कॉन्टिन्यूएशन ये भी बात बिल्कुल गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number E. Option number E जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत के राष्ट्रपति के पद से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, आपको बताना है। पहला कथन है कि राष्ट्रपति को विशेष मामलों में किसी अपराधी को क्षमादान की शक्ति आ, क्या प्राप्त है? हाँ बिल्कुल प्राप्त है राष्ट्रपति को। राष्ट्रपति अध्यादेश प्रख्यापित तब भी कर सकता है जब संसद सत्र में हो, तो क्या ये बात सही है? नहीं, ये बात जो है वो बिल्कुल गलत है। तीसरा कथन है आपातकाल के दौरान राष्ट्रपति राज्यसभा को भंग कर सकता है, ये बात बिल्कुल गलत है। और लास्ट है राष्ट्रपति को आंग्ल भारतीय समुदाय से दो सदस्य लोकसभा में लोकसभा में लोकसभा में आ, नाम निर्देशित करने की शक्ति है, क्या ये बात सही है? हाँ ये भी बात बिल्कुल सही है। क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा option number B is the right answer, पहला और चौथा सही हो जाएगा। अब कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि संविधान के अनुच्छेद नंबर बहत्तर के अंतर्गत राष्ट्रपति को किसी अपराधी को क्षमा करने की शक्ति जो है वो प्राप्त है और संविधान के अनुच्छेद नंबर 123 के तहत राष्ट्रपति को अध्यादेश, क्या चीज, अध्यादेश जारी करने की शक्ति भी प्राप्त है। परंतु राष्ट्रपति को राज्य सूची, राज्य सूची के विषयों तथा संसद सत्र की अवस्था में यह शक्ति प्राप्त नहीं होती है। राज्यसभा कभी भी भंग नहीं की जा सकती है। राज्यसभा एक स्थायी निकाय होता है। क्या होता है? एक स्थायी निकाय होता है। और लोकसभा के अधिकतम पाँच सौ बावन सदस्यों में से दो सदस्यों का मनोनयन आंग्ल भारतीय समुदाय से राष्ट्रपति द्वारा ही किया जाता है। और कुछ महत्वपूर्ण तथ्य और जान लीजिए <clears throat> कि अनुच्छेद नंबर 331 के अधीन लोकसभा तथा अनुच्छेद नंबर 333 के अधीन राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई है। लेकिन संविधान संशोधन 104 2019 यानी कि 126वां संशोधन विधेयक के द्वारा आंग्ल भारतीय समुदाय के मनोनयन की व्यवस्था को फिलहाल रद्द कर दिया गया है। तो ये याद रखिएगा, जो एक चौथा जो संविधान संशोधन है इसमें आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए जो सीटें थी वो खत्म कर दी गई है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है? वह है option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि अध्यादेश के प्रख्यापन के संबंध, संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, आपको बताना है। पहला कथन है कि राष्ट्रपति अस्थायी अवधि के अध्यादेशों को प्रख्यापित कर सकते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा कथन है कि राष्ट्रपति द्वारा प्रख्यापित किसी अध्यादेश को संसद द्वारा इसके पुनः सम्मेलन यानी कि री असेंबली के छह सप्ताह के भीतर अनुसमर्थन किया जाना होता है, क्या ये बात सही है? हाँ, ये भी बात बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number C is the right answer. संविधान के अनुच्छेद नंबर 123 के तहत राष्ट्रपति संसद के सत्रावसान की अवधि में अस्थायी अवधि के अध्यादेश जो है वो जारी कर सकता है। यह जो अध्यादेश है वो संसद की पुनः बैठक के छः हफ्तों के अंदर, कब तक? छः हफ्तों के भीतर संसद द्वारा अनुमोदित करना आवश्यक है। और राष्ट्रपति जो है वो अध्यादेश को किसी भी समय वापस भी ले सकता है। क्या कर सकता है? वापस भी लिया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितने समय तक रखा जाना आवश्यक है? तो मैंने बताया था कितने समय तक रखा जाना आवश्यक है, वह छः सप्ताह तक रखा जाना, मतलब इसके अंदर तक हो जाना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है? वह है option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय संविधान में अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति है वो किसके किसके पास है? वो शक्ति राष्ट्रपति के पास भी है और राज्यपाल के पास भी है। सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number D is the right answer. भारतीय संविधान के अध्यादेश जारी करने की शक्ति जो है वो राष्ट्रपति के पास अनुच्छेद नंबर 123 से और राज्यपाल के पास अनुच्छेद नंबर 213 के के तहत जो है दोनों को प्राप्त है। यह एक विधायी शक्ति है, याद रख रखिएगा। यह कौन सी शक्ति है? यह एक विधायी शक्ति है। और राष्ट्रपति का अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति जो है वो भारत सरकार अधिनियम 1935 से लिया गया है, तो इसको भी याद रखिएगा। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति जो है वो प्रदान करता है? तो मैंने बताया था कौन सा अनुच्छेद है, अनुच्छेद number 123। Option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि जब केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वर्ष 2002 में चुनाव सुधारों पर अध्यादेश में बिना किसी बदलाव के उसे राष्ट्रपति को वापस भेजा, तब राष्ट्रपति ने भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत उसे अपनी सहमति दी थी? तो कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद नंबर 123 के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति का अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति जो है वो किससे प्रेरित है? तो कहाँ से ली गई है? तो वो जो ली गई है वो भारत सरकार अधिनियम 1935 से ली गई है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि विधि के प्रश्न पर भारतीय सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार जो है वो किसको प्राप्त है? तो ये जो अधिकार है वो राष्ट्रपति को प्राप्त है।
ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अनुच्छेद नंबर 143 के तहत यदि किसी समय राष्ट्रपति को प्रतीत होता है कि विधि या तथ्य का कोई ऐसा प्रश्न उत्पन्न हुआ है या उत्पन्न होने की संभावना है जो ऐसी प्रकृति का और ऐसे व्यापक महत्व का है कि उच्चतम न्यायालय की राय प्राप्त करना बहुत जरूरी है, तो वह उस प्रश्न को विचार करने के लिए उस न्यायालय को निर्देशित कर सकेगा और वह न्यायालय जो है ऐसी सुनवाई के पश्चात जो वह ठीक समझता है राष्ट्रपति को उस पर अपनी राय जो है वो देगा, किंतु राष्ट्रपति यह परामर्श मानने के लिए बाध्य नहीं है। जो सुप्रीम कोर्ट बोलेगा जरूरी नहीं राष्ट्रपति उसकी बात माने। राष्ट्रपति के पास राज्यों में राष्ट्रपति शासन को आगे बढ़ाने की शक्ति और आपातकालीन शक्तियां जो हैं वो भी प्राप्त हैं। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है? वो था option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में निम्नांकित में से कौन सा एक सही नहीं है, आपको बताना है। कौन सा सही नहीं है? आपातकालीन शक्तियां हैं, राज्यों के, राज्यों में राष्ट्रपति शासन को आगे बढ़ाने की शक्ति ये भी है, राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के परामर्श को स्वीकार अथवा अस्वीकार कर सकता है ये भी है, और राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय के परामर्श को स्वीकार करना चाहिए, तो ये बात जो है बिल्कुल सही नहीं है। राष्ट्रपति चाहे तो माने, ना चाहे तो ना माने। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की शक्ति जो है वो प्रदान करता है? कौन सा अनुच्छेद है? मैंने बताया था अनुच्छेद नंबर 143, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न बोल रहा है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिया गया परामर्श भारत के राष्ट्रपति पर जो है वह क्या है? वह नॉन कंपल्सिव है, यानी कि बाध्यकारी नहीं है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय संविधान के अनुसार भारत के राष्ट्रपति का यह कर्तव्य है कि वे निम्नलिखित में से किसको सदन के पटल पर रखवाए। किसको सदन के पटल पर रखवाए? तो चार कथन दिए गए हैं। पहला कथन है कि संघ वित्त आयोग की सिफारिशों को, ये भी बात बिल्कुल सही है। लोक लेखा समिति के प्रतिवेदन को, ये भी बात बिल्कुल सही है। नियंत्रक महालेखा परीक्षा के प्रतिवेदन को, ये भी बिल्कुल सही है। और राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के प्रतिवेदन को, ये भी बात बिल्कुल सही है। सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number D is the right answer. अब इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। राष्ट्रपति जो है वो प्रतिवेदन और कथनों को संसद के समक्ष रखने की शक्ति और कर्तव्य के माध्यम से संसद के संपर्क में आता है। किसके? संसद के संपर्क में आता है। इस प्रकार रखे जाने का उद्देश्य यह है कि संसद को उन पर कार्यवाही करने का अवसर जो है वह प्राप्त हो सके। उदाहरण के लिए राष्ट्रपति का वह यह कर्तव्य है कि वह संसद के समक्ष यह दस्तावेज जो है वो रखवाएगा। जैसे पहला दस्तावेज कि वार्षिक वित्तीय विवरण यानी कि बजट और अनुपूरक विवरण यदि कोई हो तो उसको भी रखवाएगा संसद के सामने। दूसरे नंबर पे भारत सरकार के लेखाओं के संबंध में नियंत्रक महालेखा परीक्षक का प्रतिवेदन जो है वो अनुच्छेद नंबर एक के सब क्लॉज एक के अंतर्गत वो भी संसद के सामने रखवाएगा। तीसरे नंबर पे अगर देखा जाए तो वित्त आयोग की सिफारिश और उसके साथ उन पर की गई कार्यवाही का स्पष्टीकरण ज्ञापन जो है वो भी रखवाएगा संसद के सामने अनुच्छेद नंबर 281 के तहत। और चौथे नंबर पे बात की जाए तो संघ लोक सेवा आयोग का प्रतिवेदन और जहां आयोग की सलाह स्वीकार नहीं की गई है वहां उसके कारण ये भी संसद के सामने रखवाएगा। पांचवें नंबर पे देखेंगे तो अनुसूचित जातियों और जनजातियों के विशेष अधिकारी का जो प्रतिवेदन है अनुच्छेद नंबर 338 के सब क्लॉज 6 के अंतर्गत ये और अनुच्छेद नंबर 338 के सब क्लॉज 2 के अंतर्गत इसके अनुसार जो है पिछड़े वर्ग के प्रति आयोग का जो प्रतिवेदन है वो भी संसद के सामने रखा जाएगा। और छठवें नंबर पे देखेंगे तो भाषाई अल्पसंख्यकों के विशेष अधिकारों का जो प्रतिवेदन है ये भी संसद के सामने कौन रखेगा? सब राष्ट्रपति ही रखेगा, याद रखिएगा ये। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि राष्ट्रपति निर्देश दे सकता है कि कोई मामला जिस पर किसी मंत्री द्वारा निर्णय लिया गया है मंत्रिपरिषद के समक्ष रखा जाना चाहिए, ये भी बात बिल्कुल सही है। दूसरा है कि राष्ट्रपति विधान के लिए प्रस्तावों से संबंधित सभी सूचना मांग सकता है, ये भी बिल्कुल सही बात है। राष्ट्रपति को संसद के किसी सदन में अभिभाषण का और संदेश भेजने का अधिकार है, बिल्कुल सही बात, अधिकार है। संघ के कार्यों के प्रशासन संबंधी मंत्रिपरिषद के सभी विनिश्चित राष्ट्रपति को अवश्य संसूचित किए जाने चाहिए, ये भी बात बिल्कुल सही है। तो इसको कथन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा एक दो तीन चार, चारों कथन जो है वो सही है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। भारत के राष्ट्रपति को विधान के लिए प्रस्तावों से संबंधित सूचना मांगने की शक्ति जो है वो प्राप्त है और राष्ट्रपति को संसद के किसी भी सदन में अभिभाषण देने और संदेश भेजने का अधिकार भी प्राप्त है। और मंत्रिपरिषद के समस्त कार्य जो है वो राष्ट्रपति के नाम पर ही संपादित जो हैं वो किए जाते हैं। किसके नाम पर? राष्ट्रपति जी के नाम पर संपादित किए जाते हैं। और मंत्रिपरिषद के सभी विनिश्चित राष्ट्रपति को अवश्य संसूचित जो है वो किए जाने चाहिए। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? बताओ option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि किसी विधेयक के संसद के सदनों द्वारा पारित किए जाने के पश्चात उसे राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है, जो उस विधेयक पर या तो अनुमति देगा या तो अनुमति रोक लेगा। राष्ट्रपति जो है वो किसके लिए ये सब कर सकता है? विधेयक को उसके समक्ष प्रस्तुत किए जाने के पश्चात उस विधेयक को यथासंभव शीघ्र इस संदेश के साथ लौटा सकता है कि सदन विधेयक पर पुनर्विचार करे। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। राष्ट्रपति के समक्ष जो है वो संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक के प्रति तीन विकल्प रहते हैं। कौन सा? पहला विकल्प रहता है कि उसे स्वीकृति दे दे। दूसरा विकल्प उसके पास रहता है कि स्वीकृति देने हेतु विधेयक को रोक ले। और तीसरा उसके पास विकल्प होता है कि पुनर्विचार हेतु संसद को वापस लौटा दे। और राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि उसके समक्ष प्रस्तुत विधेयक को पुनर्विचार के लिए पुनः लौटाया जा सकता है।
ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नांकित में से कौन सी राष्ट्रपति की स्वविवेक की जो है वो शक्तियां हैं, आपको बतानी है कौन कौन सी शक्तियां हैं। तो देखते हैं कौन कौन सी शक्तियां हैं। पहली शक्ति है कि बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री नियुक्त करना। क्या ये स्वविवेकी शक्तियां, ये स्वविवेकी मतलब खुद के विवेक से, तो ये विवेक की शक्ति उसकी नहीं है। दूसरा, संसद का अधिवेशन बुलाना, ये भी शक्ति नहीं है। तीसरा, किसी विधेयक को आपत्तियों सहित संसद के पास वापस भेजना है, तो ये बिल्कुल भेज सकता है, तीसरा सही हो जाएगा। चौथा क्या है? चौथा है कि मंत्रिपरिषद के सदस्यों की नियुक्ति, ये भी बिल्कुल गलत बात है, स्वविवेकी शक्ति नहीं, शक्ति है लेकिन स्वविवेकी नहीं है। राज्यपाल द्वारा भेजे गए विधेयक पर स्वीकृति देना, ये भी स्व स्वशक्ति नहीं है, ठीक है, पुनर्विचार के लिए नहीं कर सकता। अगला है किसी विधेयक को रोक कर रखना, ये भी स्वयं से ही वो डिसाइड करता है, तो ये भी शक्ति है। उसके बाद किसी विषय से संबंधित जानकारी के लिए प्रधानमंत्री से कहना, ये भी स्वविवेकी शक्ति है उसकी। और किसी परामर्श पर मंत्रिपरिषद से पुनर्विचार हेतु कहना, क्या, हाँ, ये भी स्वविवेकी शक्ति है। तो इसमें सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा तीसरा भी है, चौथा भी है, सॉरी तीसरा भी है, छठवां भी है, सातवां भी है और आठवां भी है। अब इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि अनुच्छेद नंबर चौहत्तर के सब क्लॉज एक के अनुसार राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी जिसका प्रधान जो है वो प्रधानमंत्री होगा और राष्ट्रपति अपने कृत्यों का प्रयोग करने में मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार कार्य करेगा। परंतु उपर्युक्त के बावजूद राष्ट्रपति की कुछ स्वविवेकी शक्तियां भी हैं। जैसे पहली शक्ति है कि जब किसी भी दल या गठबंधन के पास स्पष्ट बहुमत ना हो तो उस दशा में सरकार बनाने के लिए राष्ट्रपति स्वविवेक का प्रयोग कर सकता है। दूसरी पावर क्या है? दूसरी पावर है कि किसी विधेयक को आपत्तियों सहित संसद के पास वापस भी भेज सकता है। तीसरी शक्ति क्या है? किसी विधेयक को रोक कर भी रख सकता है। चौथी क्या स्वविवेकी शक्ति है? किसी विषय से संबंधित जानकारी के लिए प्रधानमंत्री से कहना। पांचवी शक्ति क्या है? किसी परामर्श पर मंत्रिपरिषद से पुनर्विचार हेतु कहना। छठवीं कौन सी है? संसद को संदेश भेजना। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number is the right, is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्ति है? मैंने बताया था ना, स्वविवेकी कौन कौन सी शक्ति है आपको बताना है। पहला, मंत्रिपरिषद की नियुक्ति नहीं। दूसरा है विधेयक को आपत्तियों सहित वापस भेजना, बिल्कुल सही, ये स्वविवेकी शक्ति है। विधेयक को रोक कर रखना, ये भी स्वविवेकी है। उसके बाद क्षमा प्रदान करना, ये स्वविवेकी नहीं। फिर उसके बाद संयुक्त अधिवेशन की अधिसूचना जारी करना, ये भी स्वविवेकी नहीं है। संसद को संदेश भेजना, क्या ये स्वविवेकी है? हाँ ये है। न्यायाधीशों की नियुक्ति, ये भी स्वविवेकी नहीं है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number E is the right answer.
ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि bharat के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का जो प्रयोग है वह करते हैं, कैसे करते हैं? सीधे करते हैं अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करवाते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। संविधान के अनुच्छेद नंबर तिरपन के भाग एक के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है और राष्ट्रपति इसका प्रयोग इस संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा जो है वो करते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि निम्न में से कौन सी अभिव्यक्ति bharat के संविधान के अनुच्छेद 108 के अंतर्गत दोनों सदनों की संयुक्त बैठक आहूत करने की सूचना के संबंध में उचित है? वह क्या है? वह है इंटेंशन ऑफ President, यानी कि राष्ट्रपति का आशय। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब है। किसी विधेयक पर दोनों सदनों के गतिरोध की स्थिति में संविधान द्वारा संयुक्त बैठक की व्यवस्था की गई है और संविधान के अनुच्छेद नंबर 108 के तहत कुछ दशाओं में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है और राष्ट्रपति विधेयक पर विचार विमर्श करने और मत देने के प्रयोजन के लिए सदनों को संयुक्त बैठक में अधिवेशित होने के लिए आहूत करने के अपने आशय की जो है वो सूचना देगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है? वह है option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत की जाती है? तो यह जो है वो राष्ट्रपति जी के द्वारा आहूत की जाती है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन bharat के राष्ट्रपति के लिए सही है? तो कौन सा कथन सही है? वो पहला ही कथन है, bharat का राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों को संबोधित कर सकता है और संसद के सदनों का आह्वान कर सकता है और संसद के किसी सदन को संदेश भी भेज सकता है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number A is the right answer. और आज के अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अंतिम प्रश्न क्या है कि यदि सदन का सत्रावसान हो गया है तो इसे आहूत करने के लिए कौन अधिकृत होता है? तो उसको आहूत करने के लिए राष्ट्रपति जो है वो वो अधिकृत जो है वो होता है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब होगा। तो ये जो सीरीज चल रही है कैसी लग रही है आपको, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए और वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।